Hello friends, welcome to Aryana Kitchen. कटहल तो आपने पहले भी बनाया होगा, लेकिन I am sure कि आपने ऐसा कटहल कभी नहीं खाया होगा जैसे आज मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए आज कटहल बनाते हैं। पहले मैं मसाला कटहल बनाऊंगी। मैंने एक बड़ी प्याज ली है, जार में डाली है। मैंने दो अदरक के टुकड़े, थोड़ा सा लहसुन, चार पांच काले मिर्च, थोड़ी सी लौंग और हरी मिर्ची ऐड करी है। ये थोड़ा सा कुटा हुआ धनिया है, ये ऐड किया है मैंने दो चम्मच के करीब, और सौंफ। आज ये धनिया, सौंफ और सिर्फ प्याज के मिक्सचर से बनाऊंगी। और एक बार ये कटहल आप ज़रूर ट्राई करिएगा, I am sure कि आपको बहुत पसंद आएगा। ये बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ। हम इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमें एक थिक सा मिक्सचर रखना है। ये सब मसाले जो हमने इसमें डाले हैं मिक्सचर में और जो इसका पेस्ट बन के रेडी होगा, जब हम उसे भूनेंगे ना तो इतना अच्छा फ्लेवर आएगा कटहल में कि आप नॉर्मल जो कटहल बनता है उसे भूल ही जाएंगे। देखिए अब हमारा ये मिक्सचर रेडी हो गया है। इस तरीके का हमें ये रखना है। अब अपनी कढ़ाई को हम गैस पे रखेंगे, उसमें Oil डालेंगे। ये मैंने मस्टर्ड Oil यूज़ किया है, आप कोई भी Oil यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच जीरा डाला है। जीरे को अच्छे से भून जाने देंगे। उसके बाद हम अपना प्याज का जो मिक्सचर है वो हम इसमें डालेंगे। कटहल के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। कटहल कई तरीक़ों से बनाया जाता है और कटहल के जो बीज हैं उनकी अलग से सब्ज़ी बनती है, चटनी बनती है। आज मैं आपको ये सब बताऊंगी। देखिए जो मैंने मिक्सचर डाला है, इस मिक्सचर को बहुत ही अच्छे तरीके से हमें भूनना है क्योंकि इसमें हमने जो मसाले डाले हैं उनका जो भुनने के बाद फ्लेवर आने वाला है वो तभी आएगा जब आप इसको अच्छे से भून लेंगे। इसको बहुत ही अच्छे से चलाना है, थोड़ा टाइम लगता है लेकिन इसको बहुत अच्छे से भूनना है। देखिए इस तरीके से जब प्याज बिल्कुल अपना तेल छोड़ दें उसके बाद मैंने उसमें हल्दी ऐड करी है। हल्दी के बाद मैंने इसमें लाल मिर्च डाली है। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा नमक ऐड किया है। नमक आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें। इसे बहुत ही अच्छे से भूनना है ताकि हमारी हल्दी और जो मिर्च है वो भून जाए और जो कटहल है उसमें बहुत अच्छा कलर आए। देखिए बहुत अच्छे से इसे रोस्ट कर लेना है। इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा जो है चाप मसाला डालूंगी। आप इसमें मीट मसाला भी डाल सकते हैं। जो अब मैंने इसमें किचन किंग ऐड किया है। किचन किंग ऐड करने के बाद मैंने ये कटहल पहले से छील के धो के रखा हुआ था। मैंने इसके सीड्स निकाल लिए हैं।
बहुत अच्छे से मिक्स करना है और इसको कम से कम दो से तीन मिनट इसको ऐसे ही रोस्ट कर लेना है ताकि अच्छे से भुन जाए और सारा जो हमारा मिक्सचर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। कटहल को खाने से बहुत सारे जो हेल्थ बेनिफिट वो इम्प्रूव होते हैं। जैसे हमारी स्किन प्रॉब्लम है वो इम्प्रूव होती है, हार्ट की कोई प्रॉब्लम है वो इम्प्रूव होती है, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। कटहल में बहुत सारे carb, fibre, protein, vitamin A, vitamin C पाया जाता है, कॉपर, मैग्नीशियम, कटहल में बहुत सारी अनगिनत वैरायटीज़ हैं। अब मैंने इसमें थोड़ा पानी ऐड किया है। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें। पानी डालने के बाद इसको थोड़ा चलाएंगे क्योंकि इसके जो मसाला है वो पानी में मिक्स हो जाए और अच्छे से नमक और जो मसाला है सब उसके अंदर पहुंच जाए। मैं इसमें थोड़ा पानी और डाल रही हूँ, मुझे कम लग रहा था इसलिए। इसको हमें मीडियम हाई फ्लेम पे पकाना है और इसको हम 10 मिनट में ये कटहल रेडी हो जाएगा। इसको हम एक प्लेट से कवर करेंगे। बीच में हम इसको एक बार चेक करेंगे। उसके बाद हम 10 मिनट में हमारा कटहल देखिए रेडी हो चुका है। हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और थोड़ा सा Coriander leaves से उसको गार्निश करेंगे। तो ये हमारा मसाला जो कटहल है वो रेडी हो चुका है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बनाते हैं अपनी दूसरी रेसिपी Curd कटहल। Curd कटहल पे भी मैं मस्टर्ड Oil यूज़ कर रही हूँ। इसमें Oil थोड़ा कम ही डलता है क्योंकि जो मैं दही डालूँगी उसका अपना भी वो दही भी अपना Oil छोड़ देती है तो फिर वो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है। इसमें मैंने जीरा डाला है, एक बड़ी प्याज को चॉप करके डाला है। इसमें मैं थोड़ा सा अदरक डालूँगी, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च मैंने इसमें ऐड करी है। इन्हें अच्छे से रोस्ट होने देंगे। ये जो कटहल बनता है इसको आप दो तीन दिन तक आराम से बना के रख सकते हैं, इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और आराम से नाश्ते में, ब्रेकफास्ट में, लंच में कभी भी खाइए इसको। अब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे, थोड़ा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर मैंने इसमें डाला है। थोड़ा सा हींग मैंने इसमें ऐड किया है। उसके बाद थोड़ा सा नमक मैं इसमें डाल रही हूँ। Kitchen king masala डाला है मैंने एक चम्मच इसमें और इन्हें बहुत ही अच्छे से चलाना है, सारे मसालों को अच्छे से भून लेना है ताकि इनका अच्छा सा कलर आए और अच्छा सा फ्लेवर आए। उसके बाद ही मैंने ये लाल मिर्ची जो होती हैं साबुत वाली, वो मैंने उसका पेस्ट बना लिया है। देखिए इसको भी अच्छे से, इसमें हम वैसे वाली जो पाउडर वाली मिर्च है वो नहीं डालेंगे क्योंकि हम दही डाल रहे हैं तो दही के साथ ये चल जाती है। और इसमें मैंने आधा कप के करीब मैंने इसमें दही ऐड करी है। दही को डालने के बाद आपको ये याद रखना है कि इसे बहुत अच्छे से चलाना है, बिल्कुल बहुत अच्छे से नहीं चलाएँगे तो आपकी दही फट जाएगी। देखिए, दही ने बिल्कुल कलर छोड़ दिया है। अब मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया है। उसके बाद मैं कटहल ऐड कर रही हूँ। ये कटहल भी बन के बहुत अच्छा रेडी होता है और आप इसे दो तीन दिन तक बिल्कुल खा सकते हैं, बना के रख सकते हैं। ये बिल्कुल अचार जैसे अचार खा रहे हों उस टाइप का लगता है। हम इसको एक प्लेट से कवर कर देंगे और पाँच मिनट इसको पकने देंगे। पाँच मिनट बाद हम इसे देखेंगे। देखिए, पाँच मिनट बाद इसका जो हाफ़ कुक ये हो चुका है। देखिए, अच्छे से फिर हम इसको ढक देंगे और पाँच मिनट और पकाएँगे इसको। दस से बारह मिनट में ये ऑलमोस्ट कुक हो जाता है। उसके बाद देखिए, ये अब हमारा रेडी हो चुका है और हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र करके थोड़ा धनिया डालेंगे। अब ये रेडी है खाने के। आज हम बनाएँगे कटहल के जो अंदर बीज होते हैं उसकी चटनी। I am sure आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। मैंने एक पैन में कटहल के बीज डाले हैं, उसी में मैंने लहसुन और थोड़ा सा अदरक ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा साल्ट डाल के इसको कवर कर दूँगी और इसे बॉईल होने देंगे। इसको हमें कम से कम पाँच से छः मिनट पकाना है। उसके बाद ये देखिए बॉईल हो चुका है। इसके बाद हमें ये जो कटहल के बीज हैं ये सब ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद हमें इसको जो ऊपर का हार्ड वाला पार्ट होता है इसको छील के अलग निकाल लेना है। इस तरीके से हमने ये अलग कर लिया है। अब हम इसे वॉश करेंगे और हम हम इसे ग्राइंड करेंगे। कटहल के बीजों को हम ग्राइंडर में डालेंगे। साथ ही हम लहसुन और जो अदरक हमने इसके साथ बॉईल किया था वो डालेंगे और कुछ हम इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी, जितनी ज़रूरत है उतना पानी हम डालेंगे, ज़्यादा पानी हमको नहीं डालना है। देखिए इस तरीके से हमें इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। उसके बाद हम इसे एक तड़का लगाएंगे। मैंने एक पैन को गैस पर रख के उसमें मस्टर्ड Oil डाला है और उसमें मैं थोड़ा सा मस्टर्ड, येलो मस्टर्ड सीड है ये जो मैंने इसमें ऐड किए हैं। उसके बाद थोड़ा सा जीरा हम इसमें ऐड करेंगे और इन्हें अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद मैंने बहुत ही फाइन चॉप करके प्याज रखी हुई थी, वो मैंने इसमें ऐड करी है। उसे अच्छे से भूनेंगे। Red chilli paste डालेंगे हम इसमें, जो हमने साबुत मिर्च का पेस्ट बना रखा है वो हम इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि बिना इसके वो कलर नहीं आता है। हमने हरी मिर्ची डाली है, पता नहीं वो तीखी है कि नहीं, तो इसलिए हम इसमें ऐड करेंगे ये। और इसे बहुत अच्छे से भूनेंगे क्योंकि ये मिर्च भून के ही बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट देती हैं। हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे।
के बाद जो हमने सीड का जो पेस्ट बनाया था वो हम इसमें ऐड करेंगे और बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। कटहल सीड में भी हाई लेवल पे जो स्टार्च, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स सब कुछ पाया जाता है और जितना बेनिफिशनल हेल्थ के लिए कटहल है, इतना ही बेनिफिशनल कटहल के सीड हैं। मैं इसमें जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ और थोड़ा मैंगो पाउडर ऐड करूँगी और उसके बाद हम इसे ठंडा होने के बाद एक मिक्स जार में रख लेंगे और स्टोर कर सकते हैं हमें इसे। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye bye.